नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। तेलंगाना का गठन बड़ी उम्मीदों के साथ हुआ था, लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि राज्य की पहली विधानसभा अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाई। आज मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने कैबिनेट की मीटिंग बुलाई थी। उस कैबिनेट में निर्णय लिया गया कि राज्य विधानसभा नौ महीने पहले भंग कर दी जाए, राज्य में जल्द चुनाव कराए जाएं और इसकी सिफारिश राज्यपाल को की गई। राज्यपाल को जैसे ही मुख्यमंत्री ने सिफारिश सौंपी, राज्यपाल ने उस सिफारिश को स्वीकार कर लिया और नए चुनाव तक, नया मुख्यमंत्री बनने तक चंद्रशेखर राव से कार्यकारी मुख्यमंत्री के तौर पर कामकाज संभालते रहने को कहा है, जिसे मुख्यमंत्री ने स्वीकार कर लिया। तो अब चंद्रशेखर राव कार्यकारी मुख्यमंत्री हो गए हैं। और अगर हम बात करें कि आखिर ऐसी क्या आफत आ गई थी कि चंद्रशेखर राव को नौ महीने पहले विधानसभा चुनाव कराने की नौबत आ गई और उनको विधानसभा भंग करने का फैसला लेना पड़ गया, तो इसके पीछे हम जाएंगे तो पृष्ठभूमि में देखेंगे तो दरअसल चंद्रशेखर राव, जिनको केसीआर के नाम से जाना जाता है, केसीआर बड़े पिछले कम से कम 15-20 दिनों से उनकी अगर गतिविधियों पर हम फोकस करें तो साफ तौर पर जाहिर करती हैं कि वो चुनाव जल्द कराए जाने का फैसला ले चुके थे। नई दिल्ली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले थे, गृह मंत्री राजनाथ सिंह से मिले थे, सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी से उनकी मुलाकात हुई थी और भी BJP के नेताओं से वो मिले थे। माना जा रहा था कि वो सरकार को, केंद्र सरकार को अपने इस निर्णय की जानकारी देने आए थे, इस निर्णय पर उनकी सहमति लेने आए थे। और हालांकि जो BJP से अपनी निकटता की बात को चंद्रशेखर राव स्वीकार नहीं करते हैं, लेकिन इसमें ये भी चीज़ें जो तथ्य हैं साफ कि चंद्रशेखर राव समय समय पर BJP की मदद भी करते रहे हैं। हमने राष्ट्रपति चुनाव में देखा, उपराष्ट्रपति चुनाव में देखा कि एनडीए नॉमिनीज को केसीआर ने अपनी पार्टी का वोट दिलाया। जब लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा हो रही थी उस समय केसीआर की पार्टी टीआरएस ने, तेलंगाना राष्ट्र समिति ने सदन से बहिर्गमन किया, BJP की राह आसान की। हाल ही में जब राज्यसभा के उपसभापति पद का चुनाव हुआ था, हो रहा था, तब एनडीए नॉमिनी को तेलंगाना राष्ट्र समिति ने अपना समर्थन दिया, अपना मत दिया और वो एक बड़ा कारण था कि जो एनडीए नॉमिनी की जीत हुई थी। तो इस तरीके की बातें सामने आती रहती हैं, लेकिन जो असल कारण था तेलंगाना की जो सरकार है उसने विधानसभा भंग करने का जो फैसला किया, उसका असल कारण ये था कि केसीआर ये जान चुके थे, उनके पास ज़मीनी स्तर पर फीडबैक था कि Congress मजबूत हो रही है और अगर 2019 में जैसा कि संभावना है कि जो चुनाव होगा, लोकसभा चुनाव, वो मोदी बनाम Rahul Gandhi होने वाला है और जो तेलंगाना के विधानसभा चुनाव लोकसभा के साथ ही होने थे, लोकसभा चुनाव के साथ ही होने थे 2019 में, तो जो केसीआर को इस बात का भय था कि अगर Rahul Gandhi बनाम नरेंद्र मोदी चुनाव होता है तो जो जनता है वो विधानसभा के समय, विधानसभा के चुनाव में वोटिंग के समय भी Congress का साथ नहीं दे दे। Congress ने भी यही बात कही है अपनी प्रतिक्रिया में और कहा है कि केसीआर ने डर के मारे कि हम राज्य में जो हमारी हमारी पार्टी आगे बढ़ रही है, हमारी पार्टी मजबूत हो रही है, उससे डर कर चुनाव जल्द कराए जाने का फैसला किया है। उन्होंने Congress ने कहा है कि हम जल्द चुनाव कराए जाने का जो फैसला है उस पर हम उसका उस पर विरोध दर्ज कराते हैं और इतनी जल्दी चुनाव नहीं कराए जाने चाहिए। पहले मतदाता सूची को पुनरीक्षण होना चाहिए, उसको उसकी जो उसमें जो त्रुटियां हैं वो दूर की जानी चाहिए, क्योंकि निष्पक्ष चुनाव तभी संभव है जबकि मतदाता सूचियाँ त्रुटि रहित हों। Congress ने कहा कि हम चुनाव आयोग से मांग करेंगे और जो उच्चतम न्यायालय भी जाएंगे और कहेंगे कि जो मतदाता सूचियाँ हैं पहले उनका जाँच कर ली जाए, उसके बाद ही चुनाव की दिशा में आगे बढ़ा जाए। और वहीं अगर बात करें केसीआर की, तो केसीआर ने कहा है कि वो Congress से डरते नहीं हैं। उन्होंने कहा है कि हमारी जो Congress है वो दुश्मन नंबर एक है और Rahul Gandhi को उन्होंने देश का सबसे बड़ा विदूषक बताते हुए कहा है कि वो जितना यहाँ आएंगे, तेलंगाना में जितना यहाँ आएंगे, हमारी राह और उतनी आसान होगी। उन्होंने कहा है कि जो तेलंगाना की जनता जानती है कि हमने जितने वादे किए थे उसमें से अधिकतर को अमली जामा पहनाया है। और अगर हम पिछले पंद्रह दिन की बात करें तो वो केसीआर ने लगभग रोजाना के आधार पर समाज के हर वर्ग के लिए कुछ ना कुछ बड़ी घोषणाएं करी हैं और जो उनका सभी समाज के सभी वर्गों में लगभग जो प्रभुत्व माना जाता है, खासकर मुस्लिम समुदाय, चाहे हैदराबाद शहर हो, पुराना हैदराबाद शहर हो, अन्य मुस्लिम बहुल इलाके हों, तो वहाँ पर केसीआर का अपना प्रभुत्व है और इसीलिए वो BJP से निकटता की बात खुलेआम स्वीकार नहीं करते हैं। और के, जो केसीआर हैं वो अब शुक्रवार को, आगामी शुक्रवार को एक बड़ी रैली करने जा रहे हैं, जिसका नाम भी उन्होंने दिया है प्रजाला आशीर्वाद सभा। उन्होंने कहा है कि इस सभा से जो पार्टी की रणनीति है और पार्टी की जो आगामी चुनावी दिशा है वो तय हो जाएगी। और चुनावी दिशा तो दरअसल चंद्रशेखर राव पहले तय कर चुके थे, क्योंकि आप देखिए कि एक पूरी भूमिका थी। राज्यपाल के पास जाते हैं, मंत्रिमंडल की सिफारिश सौंपते हैं, राज्यपाल सिफारिश को स्वीकार करते हैं। आधे घंटे के अंदर 119 सदस्यीय विधानसभा के 105 कैंडिडेट टीआरएस घोषित कर देती है। तो टीआरएस ने अपनी चुनावी तैयारी शुरू कर दी है, किसी और को संभलने का मौका नहीं दिया। लोग अभी मतदाता सूची की बात कर रहे हैं, लेकिन टीआरएस ने अपने 105 उम्मीदवारों के नामों की घोषणा भी कर दी है। तो टीआरएस ने जो इस मामले में दूसरों से आगे तो निकल गई है और जो आगे की उसकी रूपरेखा है उस पर हम अगर नज़र डालें तो जो टीआरएस है उसने माना जा रहा है कि आगामी लोकसभा चुनाव में शायद वो BJP के साथ जा सकती है, क्योंकि BJP की अपनी रणनीति यही है कि तेलंगाना में टीआरएस और आंध्र प्रदेश में वाईएसआर Congress पार्टी का चुनाव पूर्व नहीं तो चुनाव बाद का गठबंधन किया जाए, क्योंकि आंध्रा में और तेलंगाना में BJP उतनी मजबूत नहीं है। वहीं हम बात करें तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर की, उन्होंने आज का दिन ही क्यों चुना? दरअसल आपको ध्यान होगा कि जो तेलंगाना का गठन हुआ था वो 2014 में छठे महीने की पहली तारीख को हुआ था और आज छः तारीख है। केसीआर का छः नंबर अपने आप को अपने लिए वो लकी मानते हैं, इसलिए आज उन्होंने सुबह छः बजे भी एक मंत्रिमंडल की बैठक की थी और पंडितों ने जो समय बताया था उनको उसके हिसाब से उन्होंने ये आज घोषणा भी करी विधानसभा भंग करने की। और जब वो राज्यपाल को विधानसभा भंग करने की अपनी सिफारिश सौंपने गए थे कैबिनेट की, तो उन्होंने अपने बाजू पर एक चुन्नी भी बांधी हुई थी। तो और हमने देखा था पिछले दिनों भी, खासकर 2016 में चंद्रशेखर राव ने सरकारी खर्चे से मंदिरों में जाकर बड़े-बड़े आभूषण, बड़े-बड़े जो सोने के मुकुट बांटे थे और उन्होंने कहा था कि उनकी जो मन्नत थी कि तेलंगाना का गठन होगा तो वो मंदिरों में जाकर सोने के मुकुट चढ़ाएंगे और सरकारी खर्चे से उन्होंने ऐसा किया। और अब जनता को उनको अपना रिपोर्ट कार्ड सौंपना है। हालांकि अभी माना जा रहा है, जैसे कि रिपोर्टें हैं कि चंद्रशेखर राव के खिलाफ कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं है राज्य में। इसी बात का फायदा उठाते हुए चंद्रशेखर राव ने जल्द चुनाव कराने का फैसला किया है और राहुल बनाम नरेंद्र मोदी चुनाव से बचने का ये जो उन्होंने प्रयास किया, ये दूसरा बड़ा, बड़ा कारण था विधानसभा को भंग करने का। तो हमारी आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी इसके बारे में जरूर हमें अपनी प्रतिक्रिया दें और देश दुनिया की बाकी खबरों को देखने के लिए लॉग ऑन करें Prabhasakshi.com। आप हमें फेसबुक पे, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे लाइक कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।